नमस्कार, News24 के खास कार्यक्रम Aamne Samne में आपका स्वागत है। नोटबंदी पर एक तरफ केजरीवाल, ममता बनर्जी और मायावती जैसी नेता तीखा विरोध कर रही हैं, तो दूसरी तरफ इस फैसले के सबसे बड़े वकील बाबा Ramdev बन उभरे हैं। Aamne Samne में आज बाबा Ramdev. Ramdev बाबा, आप ये बताइए कि आप तो गुरु हैं, आप योगा गुरु हैं, आप आज की डेट में ब्रांड हैं, आप आज की डेट में वकील कैसे बन गए हैं इसलिए इस सरकार के? सबसे बड़ी वकालत आप कर रहे हैं, मंत्री लोग उतना नहीं बोल रहे खुल के जितना बाबा Ramdev बोल रहे हैं।
मेरी प्यारी बहन, आप लोग जब मैं काले धन भ्रष्टाचार के खिलाफ पूरे देश में आंदोलन चला रहा था और जब सरकार बन गई तो आपने एक दिन मुझे News24 पर घेरा था। बाबा बताओ काला धन कब आएगा, बाबा बताओ भ्रष्टाचार कब मिटेगा, बाबा बताओ पाँच सौ हजार के बड़े नोट वापस कब होंगे, बाबा बताओ ये आपने बोला था कि पाँच सौ हजार रुपए के नोट वापस लेने से नक्सलवाद पर नकेल लग जाएगी, आतंकवाद का खात्मा हो जाएगा, नकली करेंसी खत्म हो जाएगी। अब मोदी जी ने जब आतंकवादियों नक्सलवादियों की फंडिंग बंद कर दी है, बड़े-बड़े पॉलिटिकल माफियाओं, इकोनॉमिक माफियाओं, कॉरपोरेट माफियाओं और ड्रग माफियाओं, जो देशद्रोही लोग थे, उनके खजाने की जो है आज खाली कर दिए हैं। एक फैसले से जो लोगों ने हिंदुस्तान से बाहर दुबई में वेयर हाउस ले रखे थे और वहां पांच सौ हजार के नोट के चट्टे लगा रखे थे, जब जरूरत होती थी तब मंगा लिया करते थे, वो सारे पैसे उनके बेकार हो गए।
तो क्या बाबा मान लिया जाए, बाबा आपके हिस-, हिसाब से क्या मान लिया जाए कि काला धन खत्म हो गया?
इससे गरीब आदमी का कोई अहित नहीं हुआ है। गरीब देखिए, हमने मुहिम चलाई थी पांच सौ हजार रुपए के नोट वापस आए, क्योंकि ये माध्यम बनते हैं ब्लैक मनी जनरेट करने के। इनका ट्रांसपोर्टेशन बड़ा इजी होता है, इसको आप जो है ट्रेस नहीं कर सकते कितने हाथों से ये पैसा घूम जाता है। जितनी रिश्वतखोरी है, जितनी टैक्स की चोरी है, जितने भी काला बाजारी है, काले धंधे, नकली करेंसी इसी पांच सौ हजार के नोट में घुसाई जाती थी। और जितने भी ड्रग माफिया, पॉलिटिकल माफिया, सब काला कारोबार इसके माध्यम से चलाते थे। और सबसे बड़ा दाऊद से लेकर के और तमाम जितने भी देशद्रोही लोग हैं वो इसको जरिया बनाते थे। तो मोदी जी ने एक निर्णय से इन सारे काले धंधों के ऊपर और जो काले खजाने के जो चोर थे उनके ऊपर वार किया है और ये बहुत बड़ा देश हित का निर्णय लिया है, इसलिए मैं इसकी वकालत कर रहा हूं।
अच्छा बाबा बा, बा,
इसे मेरा तो नुकसान ही होगा। यदि आर्थिक दृष्टि से आप बात करें, मेरी बहन सुनो, आज पतंजलि का एक हजार करोड़ रुपए से प्रति महीना का जो है सेल है बाजार में। अब उसमें जब गिरावट आती है, हम, हम हमें पता है कि इससे जो हिंदुस्तान का जो बाजार है, ज्यादातर लोग तो क्योंकि जो बाजार में लोग बैठे हैं, पतंजलि का तो हंड्रेड परसेंट जो है बिलिंग से जाता है, चेक से जो है लेन देन होता है, लेकिन जो बाजार है हिंदुस्तान का वो तो कैश में चलता है।
बाबा कितने का नुकसान हो गया आपको?
पच्चीस से लेकर के पचहत्तर प्रतिशत अलग अलग बाजारों में गिरावट है।
कितने का नुकसान हो गया पतंजलि को?
हमको कम से कम हर महीना हर महीना कम से कम सौ करोड़ का नुकसान होगा।
अरे ये तो बड़ा नुकसान हो गया बाबा।
हम सहने के लिए तैयार हैं।
हाँ, दो अरब का नुकसान हो जाएगा आपको साल भर के अंदर।
और हर महीना ये सौ करोड़ से ज्यादा का नुकसान। हाँ, तो देश से बड़ा पैसा नहीं होता है, नुकसान हो तो होने दो, लेकिन देश की अर्थव्यवस्था पटरी पर आएगी। लोग चेक से कैश जो है क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से जो है उस पर आएंगे और हिंदुस्तान की जो अर्थव्यवस्था वो पटरी पर आएगी। करीब दस लाख करोड़ रुपए सरकारी खजाने में आएगा। इससे हिंदुस्तान की जीडीपी करीब डबल होगी, ग्रोथ रेट करीब डेढ़ से दो गुना होगी, हिंदुस्तान के करेंसी की वैल्यू रुपए की वैल्यू डॉलर और पाउंड के मुकाबले ज्यादा होगी। हिंदुस्तान जब आजाद हुआ तो करीब करीब रुपए डॉलर पाउंड बराबर थे, वो वापस दिन, दिन देखने को मिलेंगे।
ये ये बाबा ये सब ये सब जो है ये सब फ्यूचरिस्टिक है बाबा।
ब्याज दर घटेगी।
बाबा आप सारे आंकड़े जो बता रहे हैं ये फ्यूचर होगा होगा होगा। अभी क्या हो रहा है? अभी तो ये हो रहा है कि सौ पाँच सौ रुपए की करेंसी और सौ रुपए की करेंसी खत्म हो गई, उसके बदले में दो हजार की करेंसी आ गई। आपने खुद कहा है कि दो हजार रुपए के नोट से काला बाजारी और बढ़ेगी। अब बाबा क्या कहे?
नहीं, देखिए, प्रारंभिक तौर पर एक बार अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए सरकार ने निर्णय लिया होगा, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि सरकार दो हजार रुपए का नोट ज्यादा नहीं छापेगी और एक बार अर्थव्यवस्था पटरी पे आने के बाद में इसको भी वापस लिया जा सकता है। दुनिया के किसी भी देश में पचास सौ रुपए से, चाहे वो डॉलर हो, पाउंड हो, यूरो हो, कोई भी दुनिया का देश बड़ी करेंसी नहीं छापता है, क्योंकि उससे कालाबाजारी और सबसे बड़ी बात कि उसके अंदर आर्थिक अपराध और राजनीतिक अपराध, तमाम तरह की जो है चीजें उससे काले धंधे और ये सब उससे पनपते हैं।
बाबा पाँच सौ रुपए का नया नोट आ गया।
इसलिए ये किसी भी देश की अर्थव्यवस्था के लिए शुभकारी नहीं है।
बाबा पाँच सौ रुपए का नया नोट आ गया।
इसलिए तो मैं कह रहा हूं, एक बार अर्थ सौ रुपए का नोट ज्यादा आएगा, हिंदुस्तान के लोग बैंकिंग सिस्टम पर जाएंगे, टेक्निकल जो ट्रांजेक्शन हैं चेक में, ड्राफ्ट में।
पांच सौ रुपए का बाबा, पाँच सौ रुपए का, पाँच सौ रुपए का मोदी सरकार नया नोट ला रही है।
इसलिए मैं कह रहा हूं, मैं आज भी जो सरकार ने देखो पाँच सौ रुपए का भी आया है, दो हजार रुपए का भी आ चुका है। मैं पाँच जो भी बड़ी करेंसी है उसका आज भी विरोधी हूं और मैंने इस विरोध से अवगत भी करा दिया है सरकार को।
हम्म, हम्म। अच्छा, ये बताइए बाबा कि आप कह रहे हैं कि जो लोग भी इस मुहिम की खिलाफत कर रहे हैं वो राष्ट्र विरोधी हैं, वो देशद्रोही हैं, तो ये क्या हो गया? इतने गिने चुने लोग, केजरीवाल जी को देखिए, भारी बहुमत से वो सत्ता में आए, ममता बनर्जी को देखिए आप, मायावती जी बीएसपी इतनी बड़ी पार्टी चलाए, तो ये सारे जो लीडर हैं, इन लोग अगर ये विरोध कर रहे हैं तो ये राष्ट्र विरोधी कैसे हो गए? आप इनको देशद्रोही बोल रहे हैं। सरकार के फैसले का विरोध करना क्या देशद्रोह है?
देखिए मेरी बहन, मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, आप एक लॉजिक दो कि मोदी जी की ये मुहिम आम आदमी या गरीबों के खिलाफ कैसे है? गरीब आदमी के पास में क्या ढाई लाख रुपए से ज्यादा का कैश है? और जिसके पास में ढाई लाख रुपए से ज्यादा का अर्थात पांच दस लाख बीस पच्चीस पचास लाख एक दो करोड़ है, वो गरीब कैसे हुआ? मोदी जी ने कहा कि भाई पांच लाख रुपए तक आप बैंक में जमा कराओगे, हम आपसे पूछेंगे ही नहीं, इनकम टैक्स वाले, सेल टैक्स वाले, कोई आपसे पूछेगा नहीं। तो आखिर ये गरीब विरोधी फैसला कैसे हो गया? आम जनता के विरोधी फैसला कैसे हो गया?
लेकिन, लेकिन
तो जो राष्ट्रहित में कोई सरकार ने निर्णय लिया है तो राष्ट्रहित का निर्णय का विरोध करना ये राष्ट्रद्रोह नहीं तो क्या ये राष्ट्रहित है?
लेकिन लेकिन ये तो आप मानेंगे ना बाबा कि लोगों को बहुत परेशानी हुई है। कहा जा रहा है कि सत्तर के करीब you know डेथ हुई है, लोग मरे हैं, तो इस पे कहीं ना कहीं तो आपको लगता है कि इसको इम्प्लीमेंट करने में सरकार ने जल्दबाजी की, इसको थोड़ा प्लान आउट करना चाहिए था, थोड़ा सोचना चाहिए था, विचारना चाहिए था कि इसको कैसे एग्जीक्यूट करेंगे।
हाँ, मान रहा हूं। देखिए, दो पक्ष हैं बहन इसमें। एक कि इसमें होने वाली जो दिक्कतें हैं एग्जीक्यूशन में, क्रियान्वयन में, उसको क्या कम किया जा सकता था? तो मैं कहूंगा हाँ, इसको कम किया जा सकता था। पहले देश में जो है कैश की सप्लाई होती, एटीएम मशीन्सों को पहले से तैयार किया जाता और इसमें जो कोऑपरेटिव बैंकों ने शुरू में दो, दो, दो तीन दिन घोटाले किए हैं, वो बाद में पकड़े जाएंगे, क्योंकि जिस भी बैंक में एक साथ सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार करोड़, पाँच हज़ार करोड़ रुपए एक साथ डिपॉजिट हुआ, इसका मतलब वो पकड़े जाएंगे। ऐसा नहीं कि नहीं पकड़े जाएंगे, सब ऑन, ऑन रिकॉर्ड जो है वहाँ कुछ पैसा जमा हुआ है ना, तो ऐसा नहीं कि वो बच पाएंगे जो बड़े बड़े मगरमच्छ हैं।
नहीं तो इसका मतलब एग्जीक्यूशन में कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ी हुई, सरकार का ये फेलियर रहा एग्जीक्यूशन में।
लेकिन इसमें इन तीन चीजों के ऊपर एग्जीक्यूशन को लेकर के और सुधार हो सकता था।
सुधार हो सकता था या बिना सोचा विचारा कार्य कदम था?
मैं ये नहीं कहूंगा फेलियर था। अब इसका दूसरा पक्ष कहता नहीं नहीं, ऐसा बिना सोचे विचारे देश के प्रधानमंत्री और जो आरबीआई के गवर्नर हैं और देश के जो कैबिनेट के कुछ मुख्यमंत्री हैं, उनके संज्ञान में बात लाई गई थी।
नहीं, इसकी प्लानिंग पे मैं कह रही हूँ, इसकी प्लानिंग पे कोई सोच विचार नहीं किया गया था।
हाँ, इसकी जो प्लानिंग है उसको और, और बेहतर किया जा सकता था। ना, ऐसे नहीं कह सकते कि सोच विचार नहीं किया गया, इसको और बेहतर किया जा सकता था। लेकिन दूसरी बात यह भी सामने आती है कि यदि इसमें कुछ चीजों को ज्यादा पहले से एक्टिव किया जाता, ज्यादा कैश की सप्लाई की जाती, पहले से एटीएम मशीन को जो है नए नोट के अकॉर्डिंग जो है उसको एक्टिवेट किया जाता, हाँ, पहले से जो है कुछ जो कॉर्पोरेटिव बैंकों ने कुछ ने जो है इसमें कुछ गड़बड़ियां की हैं शुरुआती दौर में, पहले से उनको जो है कुछ ना कुछ उन पर अंकुश लगाया जाता तो ये बात के लीक होने के डर रहते। और इतने शातिर होते हैं ये काले धन के जो बड़े बड़े शातिर लोग हैं, ये पहले से अपने इस मुहिम को ही फेल कर देते। तो इसलिए इसके दोनों पक्ष हैं।
लेकिन बाबा, आप तो आम आदमी के आदमी के हैं, आप आम आदमी के साथ रहते हैं, आप आम आदमी लोग के साथ घूमते हैं, आपकी पूरी जो जो आप आपका जो पूरा एक वो है, आपकी जो पूरी परिकल्पना भी जो है वो आम लोगों के लिए है कि आम का हित हो।
हम कहेंगे कि क्या इसमें दिक्कतों को
लेकिन आज की डेट में जब आप लाइनों को देखते हैं तो उसमें कोई आम आदमी तो बहुत, मतलब बेचारे आम आदमी पिस रहे हैं। शादियां उनके घर में हैं, उनको कैश नहीं मिल रहा है, लोग बीमार हैं, उनके घर में दवाइयों के लिए नहीं मिल रहा, अस्पताल जाते हैं तो वहां उनको लिया नहीं जाता है। तो ये सब क्या है? ये सब राष्ट्रद्रोह हो गया। ये क्या है? मतलब अगर प्रॉब्लम है उसको <coughs> सीधे राष्ट्र के साथ जोड़ देना ये गलत बात नहीं है।
देखिए देखिए बहन, जब हम किसी को एमएलए एमपी नेता बनाने के लिए दो दो चार चार घंटे खड़े होकर के वोट दे सकते हैं, तो देश बनाने के लिए एक बार हम अपने नोट नहीं बदलवा सकते। अब प्रश्न ये आता, आपने कहा कि जी कुछ लोगों की मौत हो गई, हमें अफसोस है, उनके लिए हमारी संवेदनाएं और प्रार्थनाएं कि किसी के जीवन में ऐसी दुखद घटना ना हो। मौत एक भी व्यक्ति की होना वो देश के लिए दुर्भाग्य है और वो हमारे देश का एक एक नागरिक हमारे लिए महत्वपूर्ण है। लेकिन मैं आपसे एक अगला प्रश्न पूछता हूं बहन अनुराधा जी, क्या स्वाभाविक रूप से लोगों की घरों में बैठे बैठे मौत नहीं होती? क्या सड़क पे चलते चलते मौतें नहीं होती? क्या तमाम दुर्घटनाओं के अंदर लोगों की मौतें नहीं होती? तो देखो, मृत्यु होना किसी को किसी कारण से उसके लिए ऐसी परिस्थितियाँ तैयार कर देना कि उसकी उसके कारण से मौत हो गई कोई ये आ, लेकिन आ, ऐसा कोई आपातकाल तो है नहीं, इमरजेंसी तो है नहीं भाई। यदि किसी का लाखों लोग, करोड़ों लोग लाइनों में लगे हैं, अब उसमें यदि कुछ लोगों के साथ में कोई हादसा हो रहा है,
बट बाबा किसी के भी घर में मौत होगी और इस कारण मौत हुई कि वो बेचारा लाइन में दस घंटे खड़ा रहा और उसकी मौत हुई, हार्ट अटैक हो गया, आपको नहीं लगता कि सरकार की तरफ से मोदी जी को खुद सामने आकर के इस संवेदनशील मसले पर बोलना चाहिए, कहना चाहिए, लोगों को समझाना चाहिए? आपको नहीं लगता कि एक बार पूरी तरह से सरकार को इस मसले पर सामने आना चाहिए?
देखिए
लोग ये कह रहे हैं कि लोग मर गए, ठीक बात है, मौतें और जगह भी हो सकती हैं, लेकिन मामला थोड़ा सेंसिटिव है बाबा।
मैं मानता हूं। अब मैं आपसे एक बात और कहता हूं बहन, मैं मेडिकल साइंस को भी जानता हूं और आप भी जानते हैं बहन, सामान्य रूप से तो सभी नागरिक भी जानते हैं, क्या लाइन में खड़ा होने से हार्ट अटैक होता है? हार्ट अटैक का कारण आदमी का हाइपरटेंशन है, हार्ट अटैक का कारण व्यक्ति को बहुत हाई शुगर है, हार्ट अटैक का कारण व्यक्ति के हार्ट के अंदर ब्लॉकेज है, तो इसको आप हार्ट अटैक से नहीं जोड़ सकते।
लेकिन लेकिन उस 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 परिवार को इस लॉजिक से समझाया नहीं जा सकता बाबा।
दूसरी बात
उस परिवार को इस लॉजिक से हम नहीं समझा सकते कि शुगर के कारण उसका हार्ट फेल हो गया। वो लाइन में खड़ा था, वो लाइन में खड़ा था पैसे बदलवाने के लिए, नोट बदलवाने के लिए, दवाई के लिए पैसा लेने के लिए, घर में बेटी की शादी है इसके लिए पैसा लेने के लिए। अगर तो ये तो तनाव की बात है ना, ये उसके लिए तो बहुत बड़ी बात है, जिसके परिवार पर गुजरेगी वही समझेगा।
देखिए, मैं ये मानता हूं कि जैसे देखिए अभी ये करीब एक महीना शादियों का जैसे पीक टाइम होता है, तो ये लॉजिक दे रहे हैं कुछ लोग कि एक महीने बाद भी फैसला लिया जा सकता है था, तो ये एक प्रश्न हो सकता है।
आपने खुद कहा था कि आरएसएस में
हाँ मैं
कि ज्यादातर लोग बैचलर्स हैं, इसलिए इनको पता नहीं है कि शादी का क्या टाइम होता है।
अब कोई अब कुछ चीजें, अब मैं इस चीज को ऐसा, अब कुछ चीजें हमने हल्के मूड से कही हैं और उसके पीछे लॉजिक भी हो सकता है, ध्यान नहीं गया हो इस बारे में।
हम्म हम्म हम्म। हेलो जी बाबा, ये आपने कहा वो ठीक है,
हाँ मैं सुन जी देखो, मैं फिर से एक दो बातें कह रहा हूँ। लाइन में ज़्यादा लोग जो है उतावले भी ना हो। देखो, अभी तीस तारीख तक का टाइम है। जिनको इमरजेंसी है, शादी है, लोगों को एकदम जिनके जैसे कहते हैं बिल्कुल ही क्राइसिस है, इस देश में अभी भी आ, करीब करीब जो है 25 करोड़ लोग हैं जो क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड आदि से अपना काम करते हैं, तो उनके लिए तो कोई समस्या ही नहीं है।
नहीं, बिल्कुल सही बात है, लेकिन क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड है कितना?
तो जिन लोगों को ज़रूरत नहीं है वो लाइन में ना लगें, जिन लोगों को वास्तव में
दो करोड़, दो करोड़ इस देश में क्रेडिट और डेबिट कार्ड है, और अगर आज से वो 24 घंटे भी बनाने में लगाएँगे तो भी, तो भी बहुत टाइम लगेगा बाबा।
ना, अब अब ज़्यादा हो गया।
तब तक क्या लोग खाना रोक दे, क्या करे, दवाइयां रोक दें? लोगों के घर में जेन्युइन प्रॉब्लम है बाबा, आप खुद समझ रहे हैं, आपकी आवाज धीमी है इस पे।
देखो, मैं दो पक्ष कहता हूँ, एक रूरल इंडिया है, एक जो अर्बन इंडिया है। जो हमारा ग्रामीण भारत है, वहाँ लोगों के पास में दो दो तीन तीन छः छः महीने के लिए तेल होता है, घी होता है, दाल होती है, अनाज होता है, चावल होते हैं, गेहूँ आदि होता है, हमने रखा है, आज भी लोग रखते हैं। अब जहाँ तक बात आती है अर्बन एरियाज़ की, यहाँ पर लोग सात सात दिन का या एक एक महीने का जो है राशन आदि खरीदते हैं। कुछ सात दिन का खरीदते हैं, कुछ
बाबा, किराने की दुकान में, किरानों की दुकान में 70% कम सेल्स हो रहा है।
एक महीने का खरीदते हैं, कुछ हैंड टू माउथ माउथ भी होते हैं। तो
आप खुद ही कह रहे हैं कि आपको इतना घाटा हो रहा है। आप उठा लीजिए कंस्ट्रक्शन वर्कर्स, सब जो हैं सबके काम बंद हो गए हैं, लोगों के पास कैश नहीं है। आप ये, ये ठीक बात है कि, कि होगा, लेकिन आज की डेट में चाहे जितने भी वर्ल्ड ओवर इकोनॉमिस्ट जो है वो कह रहे हैं कि इंडिया जो है वो इकोनॉमिकली रिसेशन में जा रहा है।
देखो, कुछ दिनों तक ये तकलीफ रहेगी, करीब एक महीना लगेगा इस कार्य को लाइन पर आने में, और पूरी चीज़ ठीक होने में जो है थोड़ा सा और भी दो तीन महीने का टाइम लगेगा। तो एक महीने में सामान्य अवस्था आ जाएगी, बाजार में क्राइसिस नहीं रहेगा, और दो तीन महीने के बाद में इसके पूरे परिणाम सामने आएंगे। तो एक टाइम टेकिंग प्रोसेस तो है, ये बात सही है, लेकिन निर्णय गलत नहीं है।
बाबा, बाबा, अच्छा बाबा एक,
एग्जीक्यूशन को लेकर के आगे भी और सुधार किए जा सकते हैं।
बाबा एक बात बताइए कि लोग ये कह रहे हैं कि जो ब्लैक मनी है, जो कैश में ब्लैक मनी है, उसका परसेंटेज जो है वो बहुत कम है। ब्लैक मनी तो और ज़्यादातर रियल एस्टेट में, गोल्ड में, इधर उधर लग चुकी है। तो क्या आपको लगता है कि जेन्युइन जिसके घर में आठ हज़ार, दस हज़ार, बारह हज़ार, चार हज़ार रुपए हो, वो उसका ब्लैक मनी है? क्या पूरी की पूरी कैश इकोनॉमी ब्लैक इकोनॉमी है? मैं ये समझने की कोशिश कर रही हूँ। लग ऐसे रहा है कि जितनी भी पूरे देश में जितनी भी कैश था, जितना भी कैश था, कैश था वो ब्लैक है।
ऐसा तो किसी ने नहीं कहा। नहीं ना देखो, नहीं देखो, ऐसा किसी ने बोला ही नहीं। तो ये, ये तो नोट तो सरकार ने छापी है ना कि मैं धारक को सौ, पाँच सौ, हजार रुपए, देखो नहीं, परसेप्शन गलत है ना, कोई परसेप्शन कुछ भी बना ले तो गलत है।
परसेप्शन यही क्रिएट किया गया है।
मैं धारक को सौ, पाँच सौ या हजार रुपए देने का वचन देता हूं, तो ये तो सरकार ने वचन दिया है ये करेंसी को, और अभी भी सरकार ने ये नहीं कहा कि इनवैलिड है। उन्होंने ये कहा कि जिनके पास में भी मेहनत की कमाई है, ईमानदारी की कमाई है, खून पसीने की कमाई है, उसको कब कहा कि आपका ब्लैक मनी है? कहा कि भाई ढाई लाख रुपए तक तो आप बैंक में जमा करा दीजिए, और इससे भी ज्यादा आपके पास में दस करोड़ भी है, आपके पास सौ करोड़ भी है, तो आप उसको डिक्लेयर कीजिए, आपको स्रोत बताना पड़ेगा। तो ये ना प्रधानमंत्री ने कहा और ना ये नोटबंदी का किसी भी तरह से कोई पॉलिसी है कि जिसके पास भी कैसा वो सब ब्लैक है। ये तो ये, ये तो ये, ऐसा उसको आ, इस मुद्दे को इस तरह से सामने रखना, ये तो इस मुद्दे के साथ अन्याय होगा।
अच्छा अच्छा बाबा, केजरीवाल जी का मैंने interview किया था इस हफ्ते, उन्होंने कहा कि ये सबसे बड़ा, देश का सबसे बड़ा स्कैम है, साढ़े आठ लाख करोड़ रुपए का ये घोटाला है, केजरीवाल ये कह रहे हैं।
नहीं, ये तो करीब आप करेंसी की बात करें तो साढ़े आठ लाख नहीं तो पंद्रह लाख करोड़ की करेंसी है पाँच सौ हजार रुपए के नोट के रूप में। तो इसको आप पंद्रह लाख करोड़ में से आप जो है पब्लिक के पास दस लाख करोड़ रुपए से दस से बारह लाख करोड़, करीब चार लाख करोड़ रुपए बैंकों के अगर मान लो तो भी दस लाख करोड़ रुपए से ज्यादा।
नो, वो तो केजरीवाल बाबा, केजरीवाल जी तो ये कह रहे हैं कि ये घोटाला इसलिए है क्योंकि बैंकों में पैसा आएगा और एनपीए जो रहे, जो बड़े-बड़े जो कॉरपोरेट्स हैं जिनका नॉन प्रोडक्टिव एसेट बना हुआ है, लोन जो है, उसको उसकी भरपाई करने के लिए ये किया गया है। उनका तो ये इल्जाम है।
देखिए, ये इल्जाम जब ऊपरी तौर पर देखेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ इसमें एक सत्यता है कि लोगों ने एनपीए डिक्लेयर किया और वो, वो तो बहुत बड़े देशद्रोही लोग हैं, उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए और होगी, सरकार करेगी, ऐसे थोड़ी छोड़ देगी। जिन लोगों ने भी एनपीए डिक्लेयर किया है उन लोगों के यहाँ एसेट्स हैं, यदि विजय माल्या भागा है तो उसका यहाँ कम से कम नहीं तो 25-50 हजार करोड़ का साम्राज्य यहाँ पर भी पड़ा हुआ है, उसको गवर्नमेंट अटैच करेगी। और दूसरे भी लोग जो एनपीए कोई 200, कोई 500, कोई 1000, कोई 10 20 25 हजार 50 हजार करोड़, और वो भी जो है पिछली सरकारों ने भी करीब 10-15 सालों में इसमें बहुत मदद की है। जो भी पिछली 10-15 सालों में केंद्र में सरकारें रही हैं वो इस तरह की पॉलिसी बनाई और अपने पॉलिटिकल वर्कर्स को, उनके सपोर्टर्स को और अपने जो डोनर्स हैं बड़े-बड़े उन, उन लोगों को, जिन लोगों ने पॉलिटिकल पार्टियों को 500, 1000, 2000, 5000, 10,000 करोड़ रुपए दिया, उन लोगों को 50,000 करोड़, एक एक लाख करोड़ के कर्ज दिए गए और उन लोगों ने एनपीए डिक्लेयर किए, तो उन लोगों से भी वसूली करेंगे।
बाबा मैं तो केजरीवाल जी पर पूछ रही हूँ, आपका आप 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 केजरीवाल जी ने जो लगाया है उस पे तो कुछ बोलिए, केजरीवाल जी पर आप कुछ नहीं बोल रहे।
देखिए, मैं आपको एक बात कह रहा हूं कि इससे यद्यपि एनपीए वाला, देखिए एनपी, एनपीए वाला जो मैटर है ये आंशिक रूप से सत्य है कि यानी इससे जो है जिन ये बैंक दिवालिया होने से बचेंगे, ये बात सत्य है, लेकिन इसका मकसद एनपीए को भरना है, ये लॉजिकल नहीं है।
सबसे बड़ा झंडा तो उन्होंने ही उठाया हुआ है इसके खिलाफ। तो उनकी बात में आंशिक सत्यता है, ये बाबा Ramdev मानते हैं। बाबा Ramdev ये मानते हैं कि केजरीवाल जी की बात में आंशिक सत्यता है
हाँ, आंशिक सत्यता तो आंशिक सत्यता है, हाँ आंशिक सत्यता है,
और, और स्कैम में, स्कैम वाली बात जो वो कह रहे हैं,
लेकिन ये दो मुहिम है, ये काले धन के खिलाफ भी है, भ्रष्टाचार के खिलाफ भी है, आतंकवादियों की फंडिंग, नक्सलवादियों की फंडिंग इससे बंद होगी, नकली करेंसी इससे रुकेगी और करीब 10 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा जो आ, हमारी अर्थव्यवस्था में पैसा आएगा उससे इस देश की जीडीपी बढ़ेगी, ग्रोथ रेट बढ़ेगी, इससे ब्याज दरें कम होंगी, इससे जो आ, लैंड के भाव है वो कम होंगे, इससे हमारी करेंसी की वैल्यू बढ़ेगी, देश की अर्थव्यवस्था में एक बार सुचिता भी आएगी और जो बड़े-बड़े मगरमच्छ हैं वो बेनकाब भी होंगे। तो ए, आप इसको एक पक्ष देख करके बात करेंगे तो शायद इस मुद्दे के साथ मैंने कहा अन्याय होगा।
तो बाबा आपकी बाबा आपकी इन सारी बातों को तो narendra modi जी ने मान लिया कि उन्होंने काले धन पर सो कॉल्ड वॉर के अगेंस्ट ये 500 और 1000 रुपए की करेंसी बंद करा दी। अब ये बताइए आपने उनको क्या टाइम बोला है कि 2000 की जो करेंसी है उसको खत्म करा दीजिएगा, उसका एक टाइम फ्रेम होना चाहिए? आपका एडवाइस लगता है बहुत, आपकी एडवाइस को सुना जा रहा है बाबा।
देखिए, हम तो वही बात कह रहे हैं जो देश के लिए जस्टिसफुल है, देश के इंटरेस्ट में है। कोई मैं अपनी बात मनवाने के लिए कोई नहीं बैठा हुआ हूँ। हमने ये सच है कि मुद्दा उठाया काले धन का, भ्रष्टाचार का और बड़ी करेंसी को डिमोनेटाइज करने का, नोटबंदी का, ये इसके पीछे भी देश हित की भावना है। कोई मेरी बात मानी जाए, जो इसे देश के हित की बात हो वो बात मानी जाए। और आगे भी मैं कह रहा हूं कि ये बड़े नोट जो है ये भ्रष्टाचार के कारण बनेंगे, तो सरकार जरूर इस बारे में ध्यान देगी।
अच्छा बाबा, आप खुद लाइन में लगे एटीएम के लिए या आप कैश को चेंज कराने के लिए खुद आप लाइन में लगे बाबा?
देखो ना मेरे पास में का, ना मेरे पास में बहन अनुराधा जी ना काला धन है ना सफेद धन है।
अरे सफेद धन को भी तो आप
मेरा तो कोई बैंक अकाउंट ही नहीं है, कैश पैसा मैं रखता नहीं हूं।
<laughs> ये ये बट बाबा तब तो आप बड़े लकी हैं।
देखो जो भी पैसा है वो पतंजलि ट्रस्ट के पास है या उधर पतंजलि आयुर्वेद के पास है। तो पतंजलि <laughs> देखो मैं जो है मैं काम करता हूं और काम करने के लिए जो पतंजलि के लिए भी मैंने बोला, देखो मैं पतंजलि का अनपेड ब्रांड एम्बेसडर हूं इतना, और पतंजलि के लिए मैं कह दिया कि भाई उसका कोई डिविडेंड नहीं बिकेगा, जो भी पैसा उसका आएगा वो सब चैरिटी में लगेगा। इधर से ट्रस्ट का जो पैसा है, ट्रस्ट में हमारे पास में कोई रिजर्व फंड नहीं है।
बाबा आपने खुद कहा कि पतंजलि को,
सरकार का रूल है कि 80% ट्रस्ट खर्च करेगा जो भी उसके पास में दान आएगा। हम तो 100% से ज्यादा खर्च करके रखते हैं, हम तो लोन लेके रखते हैं अपने ट्रस्टों में भी।
अच्छा ये बताइए, आपने खुद कहा कि पतंजलि को भी नुकसान हो रहा है, तो आचार्य जी से तो आपकी खटपट होगी पक्का
<laughs> नहीं, आज, आ, हम और श्रद्धेय आचार्य बालकृष्ण जी, हाँ, हम इस बात के लिए तैयार हैं।
है? वो कहेंगे आप कहाँ पर पतंजलि को नुकसान कराए दे रहे हो।
देश के लिए हमें कितना ही बड़ा कोई आर्थिक नुकसान भी सहना पड़े तैयार है।
हम्म, वो कहेंगे कैसा ब्रांड एम्बेसडर है जो खुद अपने ब्रांड को नुकसान पहुंचा रहा है।
देखो कुछ दे, देखो हमारे लिए ब्रांड, हमारे लिए पैसा, मैंने कहा वो सर्वोपरि नहीं, देश सर्वोपरि है। एक बार थोड़ा कष्ट सह लेंगे, देश बनेगा, देश की व्यवस्था अच्छी होगी।
बाबा Ramdev हमसे
अच्छी नीयत से मोदी जी ने फैसला लिया है।
बाबा Ramdev हमसे बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे Aamne Samne में बाबा Ramdev. मैं Anurradha Prasad आपसे विदा लेती हूँ। नमस्ते।